हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमी बॉलिवुट के भायचान सल्मान खान की फिल्म दबंग 3 का ट्रेलर रिलेस हो गया है फिल्म का ट्रेलर देखकर लोगों ने अभी से ही इसे ब्लॉकबस्टर बता डाला है फिल्म में दर्शकों को सल्लो के लटको जटकों से लेकर दमदार आक्शन देखने को मिलेगा साथ ही भायजान फिल्म में कॉमेडी का दोस भी देते नज़र आएंगे अगर आप भायजान के उन फैंस में से एक हैं जो दबंग 3 को देखने का बड़ी ही बेसबरी संतसार कर रहे हैं तो चलिए इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे दबंग 3 से जुड़ी पांच खास बातों के बारे में दबंग 3 में धाकर पुलिस ऑफिसर का स्वाग ना देखने को मिले ऐसा तो हो ही नहीं सकता सल्मान खान सालों के बाद चुल्बल पांडे के अफ्तार में लौट रहे हैं जिन्हें देखकर दर्शकों की सासे जरूर धमने वाली है दबंग सीरीज की पहली फिल्म से सल्मान खान ने सुनाक्षे सिन्हा को इंडस्ट्री में लौँच किया था वही दबंग 3 में दर्शकों को साई मान जरेकर के जल्बे देखने को मिलेंगे जिन्हें देखते ही फैंस कहे देंगे कि ये लड़की आने वाले समय की बड़ी हिरोईन बनेगी फिल्म में सल्मान उसाई का रोमांस देखना वाकरी दल्चस्प होगा दबंग सीरीज की अब तक दो फिल्म में दर्शकों के सामने आई है और इन दोनों ही फिल्मों का म्यूजिक धमाके दा रहा है ऐसे में दबंग 3 के म्यूजिक पर भी मेकर्स ने शानदार काम किया है जिससे सुनकर आप जूमने पर मजबूर हो जाएंगे दबंग 3 में साउट के सुपर स्टार किच्चा सुदीब खलनाय की भूमे का निभाते दिखेंगे किच्चा सुदीब एक दमदार आक्टर है जो दबंग 3 में चुलबुल पांडे को कड़ी टकर देते दिखेंगे बतादे कि इससे पहले दबंग में सुनु सूद और दबंग 2 में प्रकाश राज ने खलनाय का रोल निभाया था जो की काफी पावरफुल था ऐसे में किच्चा सुदीब भी सल्मान के साथ दो दो हाथ करते नज़र आएंगे जहां दबंग में मलाइका अरोडा ने मुन्नी बदनाम के जरीए इस फिल्म को खूप सुर्खियां दिलवाई थी वही दबंग 2 में करिना कपूर ने फेविकॉल के जरीए हर किसी का दिल धड़काया था यही वज़ा है कि दबंग 3 में भी आइटम का तड़का लगने वाला है पतादे कि इस बार सल्मान खान के साथ वरिना हुसान ठुम के लगाते नज़र आएंगी फिल्म में इस बार मुन्ना बदनाम होने वाला है तो यह थी दबंग 3 से जड़ी वो खास वज़ा जो इस फिल्म को बनाती है ब्लॉकबस्टर प्रभुदेवा के डिरेक्शन में बनी यह फिल्म इस साल क्रिस्मस के मौके पर यानि की 20 दिसमबर को रिलीस होगी वैसे आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड है हमें कमेंच करके ज़रूर बताएं